तो गाइज Realme 8 5G इंडिया में लॉंच हो चुका है और अब बार ही है दोस्तो Realme 8 Pro 5G की तो गाइज कुछ दिन पहले Realme की Q3 सिरीज जो है वो चाइना में लॉंच होई थी और उसमें जो Realme Q3i के नाम से स्मार्टफोन एक चाइना में लॉंच किया गया था सेम वही स्मार्टफोन दोस्तो रिबरांड होकर इंडिया में Realme 8 5G के नाम से लॉंच हुआ है और अब दोस्तो जो Realme Q3 5G स्मार्टफोन जो चाइना में लॉंच हुआ है और वही smartphone सेम दोस्तो रिब्रांड होकर Realme 8 Pro 5G के नाम से इंडिया में launch होने वाला है कुछी दिन में अब ऐसा मैं दोस्तो आपके आपसे क्यू करा हूँ वो भी मैं आपको यहाँ पर explain कर देता हूँ तो यहाँ पर दोस्तो जो Realme 8 Pro 5G है वो इंडिया की दोस्तो BIS वेबसाइट पर लिस्ट हुआ था Qualcomm Snapdragon 750G के साथ और जो चाइना में Realme Q3 लांच हुआ है वो भी दोस्तो Qualcomm Snapdragon 750G पर ही है तो सेम यही smartphone दोस्तो इंडिया में Realme 8 Pro 5G के नाम से आने वाला है तो यहाँ पर अब दोस्तो हमारे पास Realme 8 Pro 5G के Confirm Specification आ चुके है तो अगर आप इस phone के लिए excited है तो वीडियो में end तक ज़रूर बने रहेगा क्योंकि आज के इस वीडियो में Realme 8 Pro 5G के Confirm Specification Price और Launch Date के बारे में बताने वाला हूँ लेकिन अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि आगे भी यहाँ पर आपको ऐसी ही न्यूस देखने को मिलती रहेगी तो चलिए अब हमारा वीडियो स्टार्ट करते है तो यहाँ पर गैज सबसे पहले अगर design की बात करें तो कुछ इस तरीके का design आपको देखने को मिलने वाला है इस बार भी आपको यहाँ पर realme 8 4G वाली series की तरह यहाँ पर आपको dare to live बड़े बड़े अक्षरों में देखने को मिलता है इसके अलबा यहाँ पर 189 grams का weight है और 8.8 mm का थिकने से तो और अलब दोस्तों look और design जो है वो same आपको realme 8 4G series थी वैसा ही design आपको यहाँ पर देखने को मिलता है इसके अलबा 6.5 inch का full HD plus IPS LCD वाला display आपको मिलता है यहाँ पर आपको नहीं AMOLED मिलता है और नहीं Super AMOLED LCD वाला panel यहाँ पर मिलता है लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको साथ में 120Hz का fast refresh rate मिलता है और साथ में आपको 180Hz का touch sampling rate भी मिलता है और 600 nits का peak brightness है तो और अल दोस्तों display काफी अच्छा है लेकिन अगर AMOLED होता तो दोस्तों और भी ज्यादा मज़ा आता इसके अलबा प्रोसेसर की दोस्तों बात करें तो Qualcomm Snapdragon 750G है जो की 5G प्रोसेसर है और काफी अच्छा प्रोसेसर है और काफी powerful भी है इसके अलबा यहाँ पर आपको triple camera setup मिलता है जबकि Realme 8 Pro 4G था उसमें आपको quad camera setup मिलता था यहाँ पर पीछे की साइड में आपको 48MP का primary camera है 8MP का ultra wide है और 2MP का macro sensor है और आगे की साइड में 16MP का selfie camera है दोस्तों और 5000 mh की battery है और साथ में आपको 30W का fast charger मिलता है और यह battery दोस्तों करीब 65 minute में full charge हो जाती है इसके अलबा दोस्तों कुछ other features की यहाँ पर बात करें तो dedicated sim card slot का यहाँ पर आपको option मिलता है इसका मतलब 2 sim card और एक memory card यहाँ पर आप यूज कर पाएंगे इसके अलबा 3.5 mm का headphone jack इस phone में है और dual 5G sim का भी इस phone में आपको support मिल जाता है दोनों ही sim आप 5G भी यूज कर पाएंगे और यहाँ पर अगर price की दोस्तों बात करें तो इस mobile में आपको दो variant देखने को मिलते है 6 GB, 128 GB और 8 GB, 128 GB तो 6 GB वाले variant का price दोस्तों 17,999 यानि कि 18,000 होने वाला है चोकि realme 8 4G का price भी दोस्तों base variant का same यही price है और इसका भी दोस्तों same यही price होने वाला है क्योंकि दोनों mobile में दोस्तों काफी difference है, display में difference है और यहाँ पर camera में भी difference है इसके अलबा यहाँ पर जो processor है उसमें भी difference देखने को मिलता है तो एक phone दोस्तों 5G है लेकिन यहाँ पर आपको display और cameras में compromise करना पड़ेगा लेकिन एक phone जो 4G है उसमें दोस्तों आपको display और camera काफी तगड़े मिलते है 4G वाले variant में लेकिन 5G वाले variant में यहाँ पर आपको थोड़े से दोस्तों downgrade देखने को मिलते है इसके अलबा 8GB वाले variant की price की बात करें तो वो है दोस्तों 19,999 यानि की 20,000 रुपे तो 18,000 इसके दोस्तों base variant की price होने वाली है तो phone गाइस काफी अच्छा है लेकिन यहाँ पर display जो वो AMOLED होता तो और भी मज़ा आता और यहाँ पर camera में भी हमें थोड़ा सा downgrade देखने को मिलता है तो खेर आप मुझे नीचे comment करके बताना की आपको यह mobile कैसा लगा है और क्या आप Realme 8 Pro 5G खरीदना पसंद करेंगे या फिर Realme 8 Pro 4G के साथ जाना चाहेंगे खेर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और साथ यह से और वीडियो पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लेना